लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स करें लुछने टेकंट जार दोग झालते खेकंटें लीड़ी करें लुद आपड़ते हैं झालाओ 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 कर दो कर दो, कर दो कर दो कर दो कर दो आफ सके हैं प्रवाइदा नहीं कोई फाइदा नहीं पानी में रहकर मगर मच से लड़ सकती हो मगर पानी से नहीं चार उतर पानी पानी है सांड के तरे काउं उपर चला रहा है सारा देश जानता है कि मैं शरीफ आदमी हूँ मैं लड़ा नहीं पानी है वो तक पीछे रहा गया स्टेशन पर अबने आएगा डर मत हाँ भूख लगी है नो खाओ तुम लोग जोलगा भाई हो मेरे नम राजू है मेरे नम देबू लो चन्ना खाओ न तुम्हारे माबब कहा है तुम्हारे साथ कौन है कोई नहीं है क्या मतलब तुम लोगे साथ कोई नहीं है नहीं तुम्हारे साथ कौन है कोई नहीं तुम लोग कहां जा रहे हो दूर बहुत दूर तूर बहुत दूर गल से दूर, पापा से दूर पापा हमको बहुत मालते है इसलिए हम जा रहे हैं तुम्हारे मा कहा है हमारी मा नहीं है तुम्हारे अरो दुम्हारे मा कहा रहे है युम्हारे मा रहें टिक्ट प्लीज मेरे पास टिकट नहीं है क्या टिकट नहीं है दो बच्चों के साथ बिगकर टिकट सफर करें आप सामान का है आपका सामान नहीं है इसने जूरूर अपनी मियां से जग्रा किया होगा और घुसे में ये घर छोड़ कर चले आई है ये तुमने अच्छा नहीं किया बेटी पती से जगड़ा करके बच्चों के साथ घर छोड़ देना तुम देशी पड़े लिखी लड़की को शोबा नहीं देता जमाना अच्छा नहीं है बेटी इन दो प्यारे प्यारे मोतियों को लेकर कहां जाओगी इस पथर की दुनिया में पिस जाएंगे ये कहां जाना है आपको क्या नाम है तुम्हारे पती का पती का नाम अपनी जुबान से कैसे लेगी इस बच्ची से पूछुना क्या नामे बेटी तुमारा राजू और तुमारे पिता का जग्दि शर्मा घर का है तुमारा बांगरा बंबे आप यहां उदर जाएए थोड़ी दिर में वापसी के लिए आपको यहां से गड़ी मिल तो से भी मिलेगे तो से अपना उदर शोला पाफ का सब कुछ होता है आपका टिकेट हम लोग कहा जा रहे हैं घर जा रहे हैं, पापा हमें मारेंगे, हम घर में जाएंगे मैं तुम लोग के साथ चलूँगी तुम्हारे पापा से कहुंगी कि वो तुमें नहीं मारे इसे तुम ले जाओ, तुम्हारे दोनों बच्चों के शकल, इस पूली स्टेशन के हर कॉंस्टेबल को उनके अपने बच्चों से जादा याद है, हपते में सात मर्तबा भाग जाते हैं, और शाम को लौट आते हैं, बार बार कंपेन लिखवा कर क्यों सरकारी कागज का नु ये रा हमारा घर, ये हमारे पापा है, आ गए तुम उल्लू के पठ्थो, नमस्ते, अच्छा, तो आप इस दफा लेकर आई हैं इने, जी, कहां मेले ये बदमाश आपको? दिल्ली जाने वाली रेल के डिपे में. जी, अब क्या करूँ मैं इनका? आप इने से पूछे, दिल्ली जनवेल ट्रेन में बैठके ये कहां जा रहे थे? दूर, बहुत दूर जा रहे थे, क्योंकि क्योंकि मैंने बहुत मारता हूँ, यही बतायने नियुने आपको अरे देवी जी, जितनी शरारते ये करते हैं, उसके मुकाबले में ज़रा भी मार नहीं पड़ती अब आप ही बताईए, मैं सा दिन नौकरी करूँ या इने ढूटता फिरूँ, जब देखो घर से गाइब, जब देखो घर से गाइब मैंने राजो और देबु को वचन दिया है, क्या इंद आप इन पर हाथ नहीं उठाएंगे जी, आपने इने वचन दिया है, माफ कीजिए देवी जी, माफ के इस वचन को निभाने का वचन नहीं दे सकता इतने प्यारे बच्चों पर, कैसे हाथ उठाते हैं आप, ओ, बड़ा मोह गैन से, तो आप इने साथ ले जाईए आप इने घर ले, इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, चली आपको घर छोड़ाओ, इसकी कोई जरूत नहीं, मैं खुद चली जाओंगी अरे बैटे-बैटे मेरा मुं क्या देख रहा है रोठी खाना पापा वो भी बुकी है उसे बुलाना उसने कुछ नहीं काया किसको आंटी को है आंटी को तुम फिकर मत करो बहन, सारा देश जानता है कि में शरीफ आती है अगर तुम इसकी मा हो तो मैं इसका मामा हूँ जो भी करूँगा अच्छा ही करूँगा ऐसे घराने में जाएगी हमारी बिटिया रानी के राज करेगी सोने के जूले में जूलेगी डोली में जाए न जाए निकलेगी अर्थी में तो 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 बिलकुल सच है घवरामन बेटी जमना जा मामा के साथ चली जा मैं जल्द ही आ जाओंगी सोते जी हुई तो क्या हुआ बेटी आखिर हूँ तो मैं तेरी माही मामा सगाई करवा के मुझे खबर कर देगा बस मैं फेरे के समय तक पहुँच जाओंगी मुझे भीया मेरे जमना को सभाल कर ले जाना और सुनो तारिख पक्य करके मुझे तार दे देना मैं पहुँच जाओंगी चलो मांजे रेल का टेम हो गया उठो बटी उठो जो मेरे बच्चे जो सारा देश जानता है कि मैं शरीफ आदमी हूँ तेलन बाई मेरी शराफत और तुमारी नजाकत क्या रंग लाई है देखो ये है गंगापुर की जमना और ये है तेलन बाई शरीफ आदमी की शराफत अरे जमना पाउच हो पाउच हो आओ बैठो जमना बेटी जमना भुवाजी सगाई से लेकर के दाई तक का सब ताम करती है तेलन बाई तिल मैं ले आया हूँ तेल तुम निकाल लेना अरे तेलन बाई चिलमन में कोई हरकत नहीं हो रही है मैं नहीं नाचूंगी तु क्या तेरी अम्मा नाचेगी छिनल साथ हजार रूपे तेरी सोते लिए अम्मा को गिन कर दिये हैं और पांच हजार रूपे तेरे बनाओ सिंगार और तालिम में खर्च हो चुके हैं मैंने कहती है न मैं नहीं नाचूंगी नहीं नाचूंगी नहीं नाचूंगी जवान चलाती है हरम्जदी तु नाचेगी कैसे नहीं मैं तुझे चराय पर निलाओव करा दूगी चलो काजल ने तो ताग लगाया पायल ने इल्जाम दिया चोराहे पे छुनरी गिरी तो हुमने कलेजा तोम लिया घुंक तुठा के सर आओ घुंक तुठा के सर आओ मुझे को इनी लोगों ने किया बदना ये तो इनकी नजर का है का शहर में मेरा नाम बहुत बदना मेरा नाम बहुत बदना बाली उमर ने जुर्म किया जाने क्या क्या सोच लिया बाली उमर ने जुर्म किया जाने क्या क्या सोच लिया नत्री जगनी नाम हुई शीशे में चहरा ना देखा गया गुंगलू पहना के मेरे राम मुझे को इनी लोगों ने किया बदना जब से उमर जाम हुई सुबह हुई ना शाम हुई जब से उमर जाम हुई सुबह हुई ना शाम हुई इनका तमाशा देत घड़ी अपनी उमर मा काम हुई रतिया जगा के बिना का मुझे को इनी लोगों ने किया बदना मुझे को इनका इनी उमर जयाओ दिल का धड़कना खूब रहा, टपक टपक कर खून ववा दिल का धड़कना खूब रहा, टपक टपक कर खून ववा लोगों ने अपने जाम परे, और नशा पर रोज किया साके बना के सुबशाँ, हरम साके बना के सुबशाँ मुझे को इन्ही लोगों ने किया बद्राँ गुंकर तुल्चा के सरया, मुझे को इन्ही लोगों ने किया बद्राँ वा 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 अंदाज छूता तेवर तीखे, लोच औ लचक का तो कहना ही क्या है? कमाज जब बल खाती है तो लोग जूम जाते हैं, आज से ये तेलन बायका कोठा नहीं, जमुना धाम कहलाएगा वा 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 आज से जमना बाई को लोग देखने आएंगे, सुनने आएंगे, खरीदने आएंगे मैं विकाव नहीं हूँ, भूग के जागने पर भूगा दिवाना हो जाता है, मचल उठता है, उसकी दिवांगी का फायदा उठाना हमारे धंदे का धर्म है, ये धंदा मेरा धर्म नहीं, मजबूरी है सारा देश जानता है कि मैं शरीफ आत्मी हूँ, मगर मजबूरी को मन्जूरी में बदलना भी जानते हैं हम लोग, आज की रात है एक हजार कीमत है, कल रात और बढ़ेगी मुकूर भी आरी, मैं अंदर आओ, अरे आओ अंदर आता, ये तयार है, चलेगी हुँ, देखती हूं कैसे जाती है यहां से, तेलन बाई के खोटे में से जाना इतना असान काम नहीं है, तेलन बाई, कफन जिसने सर पे बांद लिया हो, उसे दुनिया की कोई ताकत नंगा नहीं कर सकती, अज़ो, तु नहीं बच सकती, तु कोठे की है, मैं तुझे ढून कर लाओं तुझे वापस कोठे पर आना होगा, हुआ हुआ है, तु देखो देबू, तुम धोरोबाई हात मों दोकर यह दूद पिलेना है, और खाना खालेना अंदर रखा है, कहीं जाना नहीं, को इशरात नहीं करना, मैं जल्दी आ जाओंगा, समझा? दूद पिले न, देबू चल, चल कर आंटी को दूणते है तुने छुना नहीं, पापा क्या कहेंगे है अरे तु डरता क्यों है, पापा क्याने से पहले लोट आएंगे, चल क्या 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 है आंटी, आंटी, आंटी अरे, तुम लोग बेवू, राजू आंटी, तुम कहां चले गए थी, अब हमें छोड़कर कभी मत जाना, हमारे साथ ही रहना हूँ अच्छा नमस्ते बहन जी, नमस्ते, मुझे जगदी शर्मा कहते है, बैचिए कहिए, हमारी सांस्ता आपकी क्या सेवा कर सकती है जी, मैं दो जड़ोव बच्चों का बाप हूँ आप इने अपने आश्रमें भरती कर लीजिए देखिए, यहां किसी को भरती नहीं किया जाता, सिर्फ वही बच्चे रह सकते हैं, जिनका कोई नहीं हो मेरे बच्चों का भी कोई नहीं है क्यों, आपके बच्चे क्या आपके अपने नहीं है वो तो मेरे ही है, मगर मैं ही हूँ का नहीं हूँ बात समझ में नहीं आई जगदिश्ट जी, जरह ठीक से बताईए किसा क्या है? किसा तो खत्म होने वाला है बेंट जी, आपका बड़ा उपकार होगा, आप मेरे बच्चों को यहाँ लिआए, तस्विय के भी से पता लिखा हुआ है, मेरे पास बैंक बैलन्स भी है, कुछ इंशोर्नस के पैसे, कुछ पाविडिन फंड, मैं सब कुछ आपके आश्रम को द करने वाला हूँ, मुझे कैंसर है, आप उन्हें यहाँ ले आईए, मुझे तो मम्तार इतना कमजोर बना दिया है, कि मैं उन्हें यहाँ ला सकता हूँ, मगर छोड़के जा नहीं सकता, मेरे पास रहेंगे, तुन्हें अपने बाप को मरता हूँ देखना पड़ेगा, फिर देख पाएंगी, कि आश्या उनकी मुस्कान, उनकी चाहत, सब कुछ मर जाएगा मेरे साथ, मुझे तो मर नहीं है, मगर उनकी उमर तो भी जिन्दा रहने की है, मेरे बच्चों को बचा लीजी, भागवान के लिए बचा लीजी उने, लाईए तस्वीर, बहुत बहुत ध बहन जी, वेरे बच्चे ज़रा शरारती हैं, आप शराज करने पर बच्चों को मारती तो नहीं न, नहीं और दो वक्त खाने ठीक मिलता है न, हाँ, मिलता है, तब तो ठीक, एक सैयाद ने एक चिडिया को पिंजरे में बंद कर दिया, मगर फिर भी डर था कि चिडिया कहीं उड़ न जाए, इसलिए उसने उसके पंक काट दिये, बिचारे चिडिया, मुझे मिल जाए, तो मैं सैय को जान से माइडा लूँगा, फिर क्या हुआ, फिर फिर वो चिडिया, बिन पंक्खों के ही उड़ गई, क्ये छे, आत्म बल से, वो क्या होता है, वो होता है, आत्मा का बल, आत्मा की शक्ति, एक ऐसी शक्ति, जिससे अंधे देखने लगते हैं, और लंगडे चलने लगत है, वो चिडिया का क्या हुआ, कहा गई वो, वो चिडिया, उड़ते, उड़ते, छोटे, छोटे तो परेंदों के घर में खुस गई, फिर, फिर क्या हुआ, फिर, फिर सुनाओंगी, चलो उठो, तुम दोनों को नहिलाती हूँ, चलो, ले आए आप मेरे बच्चों को, अच्छा नटक किया आपने हमारे साथ, आपकी बातों पर विश्वास करके आपके घर गए, वहाँ जाकर देखा, बच्चों की मा मौझूद है, जी, मा, जी हाँ, मा, मा और बेटों को देखकर ऐसा लगा, जैसे आपका परिवार बड़ा जी हो खुबसूरत पत्नी, अगर बहन जी, वो मेरी पत्नी नहीं है, और ना ही मेरी बच्चों की मा है, नहीं जाने कहां से आगी है वो, मैं भी जाकर उसे निकाल देता हम, और बच्चों खुद लेकर आता हम क्यों बेकार में अपने आपका तमाशा बना रही हूं जमना, सीधी तरह नहीं जाओगी तो मैं जबरदस्के पुलीस के जरिये ले जाओगा पुलीस के अफॉट भी ले आओगे तुभी मैं तुम्हारा साथ नहीं जाओगी तुमिश गतवारा कैसे नहीं जाओगी तुम इसके साथ मट जाना, यह तुश्याद है। मैं बड़ा होकर इस जान से माड़ डालूंगा एचेधंके चुप using exista तुम इन बच्चों की क्या रिष्ठा है तुमारा इस घर से क्यों हाँ से पहले किसी ने को इस महोले में देखा नहीं हमने तो नहीं देखा सुन लिया जमना और जहां का में रहने वाला spar कि आप से लोगों ने बहुत बार इसे बहुत अच्छी तरह से देखा है तुम कुछ भी कर लो, में तुम आरे से सप नहीं जाओंगी करना कुछ नहीं पड़ेगा, सिर्फ थोड़ी सी मेनत करणी पड़ीग मैं तुम है सबन All the कि यह पूछना चाहिए कि इस मैला से इनका संबंद है क्यों माईयों पूछना चाहिए यह नहीं यह मेरी पत्नी है बाबुजी यह तो खारे पानी की मचली है कि अब तुम अपने आप यहां से दफाव हो जाओ तुम जाता हूँ सारा देश जानता है कि मैं शरीफ आग्मी है महले से बाहर निकलो शरीफ की आवलाद दबाओ जाओ जाओ यहां से डाला मुगर आपना यहां से ताहे मुझसे भी बड़ा धंदेवाला है आप ज़र अंदर आएए आप कौन है कहां से आई है मैं नहीं जानता आप का उस आदमी से क्या तालुक है मैं यह भी नहीं जानता वह जिस बात को वह सचमान का चला गया है आप उसे सचमत मान लीजेगा मेरा आपके साथ ना कुछ तालुक था ना है नहो सकता है राजू मेरा एक लास पाणी लाव जल्दी मैं लिया कि अज़र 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 कहा रहती है आप अगर आपको उसे जाए डर लगता है तो मैं खुदा आपको जाकर छोड़ाओंगा मैं चली जाओंगी मा और बेटों को देखकर ऐसा लगा जैसे आपका परिवार बड़ा सुखी परिवार है दो सुन्दर बच्चे एक खुबसूरत पत्मी मैं आपको बचली है मैं कहा जाओंग मेरे कोई गर नहीं है जाब आपने बाप से पुछ जिसने से पैदा किया है वाग जाता के नहीं है चलाए मेरा कोई नहीं है मेरा गड़ नहीं है मैं का जाओ कि अहीं है मेरा कोई ते नहीं है सादव तुमने भी ली कल रात बच्चों ने जाने नहीं दिया बस जिद कर रहे थे सोचा सो जाएंगे तो चली जाओंगी मगर सोते सोते बहुत रात हो गई थी नाष्टा बना दिया है जागने से पहले चली जाती हूं इस तरह चोरी से जाने की का जुरूरत है बच्चे हैं जेतों करेंगे ही जागने पर समझा जाकर चली मेरी तु सुनता ही नहीं, मैं ठीक से समझा भी नहीं सकता आज पापा मारे लिए नए कपड़े लाएंगे अच्छा? हाँ, आज पापा को पैसे मिलेंगे ओ, तब तक क्या तुम नंगे खड़े रहोगे? हाँ, नहीं, सर्दी लग जाएगी, चलो बहर जाओ और कपड़े पहनो पापा आगे, पापा आगे अरे देवु बेटा, यह देख, तेरे लिए और राजु के लिए कपड़े, हैं? पापा और क्या लाए? राजु बेटा, यह उसको देदो आँटे को, न? इसकी क्या जरूरत थी? तो हर पाद दूसरी साड़ी नहीं थी न, इसलिए पापा अरे वा बेटा देवु, तू तो बड़ा सुन्दर लग रहा है अरे राजु, तुम तो धुनों बड़ अच्छे लग रहे हैं बेटा हेलो जगदीश आओ राजन यह मेरी बीवी और यह मेरा मुन्ना हेलो बेटे राज यह मेरे बच्चे हैं देवु और राजु और यह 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 इनकी माँ है नमस्ते मैं आपनों के लिए चाही ले आती हूं चली मैं आपकी मदद करती हूं बेहन मेरी तो एक को ही जन्म देने में जान निकल गए थी आपने दो को एक साथ जन्म कैसे दिया माँ बनते वक्त इतनी खुश थी इतनी खुश थी कि कुछ यादी नहीं रहा सजी नहीं बारा तो क्या आईन मिलन की रात तो क्या व्याह किया तेरी आदों से गठ भंधन तेरे वादों से बिन तेरे हम तेरे बिन तेरे हम तेरे ओ बिन तेरे हम तेरे बिन तेरे हम तेरे तुमने अपना मान लिया है हम थे कहां इसका विल वो एहसान किया आजा देकर जिसको चुकाना मुश्किल दिर बनी न दुलहन तो क्या पहन नहीं कंगन तो क्या तुमने दूब हो जो परे मुश्किल तुमने जिसको फ्रये राएं खराएं तो कि अथे कि अधिश्क परे रस न दुलभ खीषई आहर गोब गो रूगाँ जा खिला आगए नाग। जजय कुछे òान झाल यह दवाई किस बिमारी के दिये है कैंसर सभी कुछ खत्म हो रहा है जम्ना समय सांसे इरादे तुम तुम शायद नहीं जानती मुझे कुछ कैंसर है मैं जानती हूं जम्ना मन की बात कहूं कहिए तुम से मिलने के बाद जीने को बहुत जीचा हा मेरा मगर फिर यही सोचा किसी मांग को भरकर उजार देने से तो यही अच्छा है कि उसे सूनी छोड़ दिया जाए इसा मत कहिए इसा मत कहिए सुहा क्या होता है यह मैं नहीं जानती लेकिन अगर आपको कुछ हो गया तो मैं विद्वा हो जाओंगी अगर तो मैं अगर नहीं अगर तो अगर अगर तो जाओंगी कैसे कैसे खेल खेलता है जबना यह जनम अगरत कि सभी उसी की तो खेल है कि अभी आंके खुलने भी नहीं पाई थी मां को बच्चों से चीन लिया जबान का तोतलापन अभी गया नहीं कि बाप जा रहा है तुमसे पुरी तरह पहचान भी नहीं हुई कि साथ छूट रहा है जबना तुम्हें कोई सुक तो दे नहीं सका हां अपनी जिम्मेदारियां छोड़कर जा रहा हूं सुना है शरीर छोड़ने के बाद आत्मा का मिलन परमात्म से होता है मैं मैं उस परमपिता से प्रार्थन करूंगा कि वो तुम्हारी रक्षा करें मैं आपको बच्चन देती हूं मैं जब तक जिऊंगी आपके बच्चों की माँ बढ़ कर जिऊंगी जमना इन भागों को पालने से ज्यादा संभालने के शुरूच पड़ेगी देखो कभी कभी मजबूर हो जाओ ना वे बस हो जाओ तो लो इन को आपने का दो देह बढ़े ना रूम्हार्ण रूम्हार्ण हाँ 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 तन के रिष्टे तूड़ भी जाए तूटे नवन के बनधन जिसने दिया हम को अपना पन उसी का है ये जीवन पादलिया मन का बंधन जीवन है तुझ पर अर्बन बिन तेरे खम तेरे खम तेरे बिन तेरे हम तेरे पापा कहा गय हमारे पापा मर गय है न हमारे तुम मा भी मर गई है नहीं बिटे तुम्हारी मा नहीं मरी मैं तुम्हारी मा हूँ मैं तुम्हारी माँ हूँ जगदीश ने आपको अपना नॉमिनी बनाया है यह है प्राविनेंट फंड और इंशुनेंस के सारे तीन हजार रुपिये इन लीजे रिष्टा शायद कुछ ठीक नहीं हो पाया था आप दोनों के बीच रिष्टा तो ठीक था बाबुजी रिष्टे का नाम ठीक नहीं हो पाया था तुम अंदर कैसे आये दो नंबर के खिड़की तोड़कर आया हूँ सारा देश जानता है कि मैं शरीफ आदमी हूँ और तुम्हारा ही कौन मेरे सिवा है आज मेरा स्ब कुछ है मेरा घर मेरी province मेरे बच्ची है घर रेतका है जमना बच्चे दूसरे के हैं तुम्हारा तो सिर्फ मैं हूँ मैं तुम्हारे हाथ छोड़ती हूं मिले संसार से चले जाओ मैं माँ हूं माँ दो बच्चों की माँ क्यों बेकार ममता का नाटक कर रही हो कपड़े बदल कर कोठे की कबूतरी महसति नहीं बन सकती जित करके मेरा धंदा और जवानी का चद्दा क्यों बर्बाद कर रही हो चलो मेरे साथ मुझे छोड़ दो मैं तुम लोगी मेरे साथ नहीं जाओगी तो किसके साथ जाओगी कहां जाओगी अब यह घर इस संसारी मेरा सब कुछ है बेवकूफ मत बनो जमना, जिन बच्चों को तुमने जन्म नहीं दिया, वो तुम्हारे कैसे हो सकते हैं, जिससे तुम्हारी शादी नहीं हुई, उसकी विध्वा बनकर तुम दुनिया को धोका दे सकती हो, मुझे नहीं, आज मैं तुम्हे साथ लेकर ही जाऊँगा मैं तुम्हेरे पाउं पढ़ती हूँ, मैंने अपने बीते हुए कल को उनकी चिता के साथ चला दिया है, अब मैं सिर्फ उनकी विध्वा और उनके बच्चों की मा के रूप में जी सकती हूँ, मेरे दूसरा कोई रूप नहीं हो सकता, नहीं हो सकता कि चलो विद्वाई बनी रहना कपड़ों का हेर फेर है ना मगर मा नहीं बनने दूँगा मैंने तुम्हारे दोनों बच्चों को इस स्कूल से उठवा दिया है तुम्हारे रुपारे, वे और रुपारे, रादे शानता कि में शरी बात मैं पूआ राचू, जे पूआ! राजू, देभू देभू, मा बुलारी है, चल राजू, देभू, राजू, मा मा, मा, मा नेभू आ तोडलाई रे चरणावी मुकड भीयारी है न? हाँ, क्या हुआ हुआ हुजूर? सारा देश जानता कि मैं शरीफ आदमी हूँ अरे चल चल ठाने चल अजी पता चलेगा लड़क्यों के रहन्दा करता है लगता आप लोगों के बुरे देना गए हाँ अरा भी कहीं का, मार, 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 चबिते उठीकरें मा, मा भूक लगी है मा, मा भूक लगी है खानना दो न मा अरे गुड़ाखू मेरे सुरत क्या देख रहे खाम करो बोले तो, अरदर खाम करो रहे चल, चल, खाम करो, अरे जोड से मारो मेरे दिल के तुक्डे तुक्डे वोग हाई कितना तेज बुखार है मैंने कितनी मर्दबा मना किया था तूप में मत खेला करो मैंने दवाई लिख दिये किसी भी केमिस के दुकान से इसे खरिद लीजिए और उसको सुबर शाम दो टाइम खाने के बाद दे दीजिए ठीक हो जाएगा यह कितने रुपए के होंगी यही कुछ पंदरा एक रुप्य है इससे बहुत तेज बुखार है राजू तो यहां बैठ मैं भी आती हूँ देखो जमना मैं नशे के अंदर है मैं जबरदस्ती कुछ ने करूँगा आज समझे का नहीं तुमारे बच्ची की तबेट चीक नहीं तौर तुमको पंदरा रुपे चाहिए और मेरी नियत ठीक नहीं है अरे पंदरा क्या मैं तुमको 20 रुपे देंगे सब कुछ देंगे लेकिन मेरे को तुमारा ये देखता हुआ बदन चाहिए समझे कर नहीं नहीं कितने रुपे हुए पंदर रुपे पचास पैसे हुए अरे पकड़ो पकड़ो भाग रही है जोड़ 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 इस्पेटर साथ दोड़ो देखो भाग रही है कि कि अब तक सो रहा है हां मा इसका बदन बहुत गरम है इससे बुखार है पिटा ये ले ये दवाई है जब जाग जाए तो खाने के बाद इसे ये दवाई देदेना हां खाना का है मा खाना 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 पड़ोस में से किसी से मांग लेना दूर मत जाना तुम कहां जा रहे हो मा मैं एक काम से जा रही हूं बेटा शयदाने में कुछ दिन लग जाए जब तक मैं वापस ना हूँ यही रहना कही दूर मत जाना ते वो बिमार है उसे संभालना बेटा हमको भी साथ लेचर रहने मा डेर लगता है नहीं बिटा मैं बहुत चलता आजाओंगी चलिये माफ किजिगा मैं आपके लिए नहीं आया था किसी और के लिए आया था वो दवाई कितने कि थी कि पंदर उोपर पचास पैसे होते हैं काना और मुद डीए czap मा पूख लगे मं माप पर उसके घर से खाना मांग के लाया हूँ तुम भी खाना प्रभू कंगा के लिए तुम्हारे चटाएं थी संभाल लिया तुमने मेरा आचे बहुत कम्जोर है यह चांद और सूरज नहीं संभाल सकोंगी मैं नहीं संभाल सकोंगी मैं मां मां तुम हमें छोड़कर कहां जा रहे हो अब हम दूप में कभी नहीं खेलेंगे मां हमें छोड़कर मत जाओ मैं तुम लोगों को छोड़कर कही नहीं जाओगी कभी नहीं जाओगी कभी नहीं जाओगी कभी नहीं जाओगी कभी नहीं जादट एड़कर कही नहीं करहा हमें जाओगी कि दो जवान बेटों की मां को सिर्फ खाना बनाते वक्त पसीन आना चाहिए और कभी नहीं इस पसीने की कमाई है तुम दोनों की जवानी अब और कुछ तो कमाना नहीं है तुम्हें जो कुछ कमा लिया है हुसी की कमाई को समालना है अब तुम इस चगय को और इस काम को आखरी प्रणाम करो और चलो देबु भी आया है देबु वो हाँ कॉलोज का टाइम हो गया आते हो गया चलो क्या करू सजनी आये न बॉलन आ करू सजनी अलो देबु इतना इंतजार मत कराय करो कहीं ऐसा नहों के मैं सन तुलसी दास की तना तुम्हें छोड़कर राम के पीछे लग जाओं अच्छा जब मैं इंतजार करती हूं और जनाब तीन तीन घंटे लेट आते तब मैं किसके पीछे लगूं बॉवी का गाना नहीं सुना तुमने प्यार में सोदा नहीं प्यार में हिसाब किताब नहीं प्यार में लेना देना नहीं और क्या क्या नहीं होता प्यार में और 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 प्यार में उंचा नाटा नहीं प्यार में पतला मोटा नहीं प्यार में काला गुरा नहीं प्यार में सिर्फ प्यार होता है, और कुछ नहीं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता तुम बेखार परिशान हो रही हुमा यह तो बिल्कुल सीरा साधा हिसाब किताब है देखो 70 रुपए मकान का भाड़ा 230 रुपए रसोई का खर्च राशन मिलाकर 27 रुपए 90 पैसे बिजली का बिल 200 रुपए देबू के कॉलेज का खर्च बाकी जो बचेगा उसमें कपड़े अपड़े तुम्हारी पूजा और देबू का जेब खर्च और तेरे लिए क्या बचेगा? देबू को इतना जेब खर्च देने की क्या जरूरत है? तो हम दोनों घर बैठ जाएंगे तब अपनी कमाई हमें देखकर जितना चाहे यश्कमा लेना यही बात मैं आज तुम दोनों से कहना चाहता हूँ मैं आज से पढ़ाई छोड़कर काम करूँगा देबू तरी पढ़ाई मा का सपना है, मेरी मेहनत है पढ़कर तुम हम पर ऐसान कर रहा है पढ़ा कर हम तुछ बनें जिन दो आँखों से इंसान देखता है उनमें से कोई एक आँख दूसरी पर ऐसान कर ही नहीं सकती है ऐसान दोनों मिलकर करती है देखने वाले पर बेटे जिस दुनिया से मैंने तुम्हें अलग किया था वो तुम्हारी मा की काया की दुनिया थी जिस दुनिया में तुम पली बड़ी हो जवान हो गई हो वो प्यार और मुहबत की दुनिया है जिस इंसान की जिगर से तुम्हारे चेरे पर हया की सुर्खे आ जाती है क्या तुमने उसे अपने बारे में सब कुछ बताया है ये नहीं अभी तो कुछ नहीं बताया मा लेकिन बखताने पर सब बता दूँगी और और फिर बताने के लिए है भी क्या यही ना कि तुम मेरी मा हो पिटाजी के बारे में तुम्हें कुछ चानती नहीं, कौन है, क्या है, कहां है? मुझे पिटाजी के बारे में बताओ न मा? आप ख़पराई है नहीं जग मुहन पाबू. मैंने आपके नाजायज बच्चे को जनम जरूर दिया है. लेकिन मैं कोई नाजास बात नहीं करना चाहती. मगर मैं तुहारे बच्चे को अपना नाम नहीं दे सकता तेलन. मैं जानती हूँ, लेकिन उसे मेरे नाम से तो दूर रख सकते हैं. क्या मतलब? तुहारे नाम के साथ इॅज़त है. मेरे नाम के साथ सिर्फ कीचड हम दोनों मिलकर उसे इज़त और कीचड से दूर रखके पालने की कोशिश करें तो बहुत अच्छा होगा नाम के सिवा मैं सब कुछ बता सकती हूँ वो बहुत धन दौलत चादाद के मालिक हैं अच्छे हैं बहुत बड़े खांदान के हैं शरीफ हैं क्या बताऊं सेट जी आत्माराम की मौत ने एक मामूली से एक्सिडेंट को इमोशनल जॉलमोखी का रूप ने दिया है फैक्ट्री में हर मजदूर ऐसे बहेव कर रहा है जैसे उसी का बाप मर क्या हूँ मेरा ख्याल है सेट जी अगर सारी नहीं तो कुछ मांगें हमें कबूल करने ही पड़ेंगी गणेश लड़ाई में कमजोरी मुझे पसंद नहीं हां ये कोई बात हुई ना भला कुते को द मांगना तुम्हारा हक है लेकिन जो कुछ तुम मांग रहे हो वो हक नहीं ज्यादती है एक्सपोर्टेशन नई सेट जी आपकी फैक्टर में मशीन की खराबी की वज़ा से एक इनसान मर गया हम आपका कुछ बिगारना नहीं चाहते लेकिन मरने वाले की बीवी बच्चों के लिए कुछ बनाना जरूर चाहते हैं मरने वाला मैशीन की खराबी की वज़ा से नहीं बलके अपनी घलती से मरा है 45 बरस का होगा हाथी तो था नहीं जो 100 बरस जिन्दा रहता समझो पांच बरस और जिन्दा रहता तो पांच बरस की तरहा जितनी बनती है वो लेलो और क अब तक तो हम आत्मराम की बीवी बच्चों के लिए सिर्फ तालोटी मांग रहे थे मगर अब मजदूरी भी ज़रा महंगी हो जाएगी आपके लिए मैं तो कहता हूँ सेट के बंगले को आड़ लगा देनी चाहिए हाँ सब कुछ जुला के रा कर देना चाहिए नहीं ये ठीक नहीं है कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए हमारा हत्यार है हर्ताल जो पूंजी पती मजदूरों की जान को जान नहीं समस्ता उसके आप लोगों के नारों का कोई असर नहीं होगा उसका घर जलेगा तब ही वह पिगलेगा मैं नहीं चाहता कि हम ऐसा कोई भी कदम उठाएं जिससे कानून सेट जी के हक में हो जाए कल से हमारी हर्ताल शुरू होगी हम अपने हप के लिए आखरी दम तक लड़ते रहेंगे आप इतनी रात के यहां क्या कर रहे हैं आपके पिता जी ने वरकर्स की मांगों को मांगने से इंकार कर दिया था इसलिए उचड़ गए हैं उन्होंने तै किया था कि सेट जी के बंगले को आग लगा दी जाए बड़ी मुश्किल से मैंने उन्हें मना तो लिया लेकिन मुझे डर है कि कहीं वह यहां आकर जोश में कुछ करना बैठें इसलिए आप यहां पहरते रहें जिस सांप का जहर नहीं निकाल सकते उसे कुछल देने में ही अकल बंदिया है मैंने बच्पन से लेकर अभी तक पौने आठ सो साप मारे हैं आप एरिया बताइए अभी दस मिनट में एक लाश लेकर आता हूं मेर्ड की तरह कुदा मत कर नेवले की तरह घूमा कर किसकी बात कर रहे हो किंकोब्रा राजू मेरे बड़े बाई साहब आप चिंता मत कीजिए मैं और मेरा बेटा दोनों मिलकर आपके रास्ते का ये कांटा उठा कर अपनी घर के सामने डाल देंगे ओपट की तरह पटपट मत किया कर गिद की तरह देखा कर समझें राब कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि काटा उठाने के चक्कर में तुम लोग रास्ता ही खराब कर दो आप कैसी बातें कर रहे हैं मेरे बड़े बाई साहब आप एक काम कीजिए कल शाम को सब मजदूरों को यहां चाय पे बुलाईए और उस साम को भी किंग कोगरा और फिर देखिए इसमदारी का उससे क्या होगा इससे यह होगा कि सब मजदूर पालतू कुत्तों की तरह यहां आएंगे और चाय भीएंगे और ओचाय मेरा बाप बनाएगा और मैं बनाऊँगा इसी लिए तो किसी किसम के शक की गुंजाइश नहीं रहेगी साम भी मर जाएगा और लाटी भी नी तूटेगी अब कैसा मैसूस कर रही हो बिटी डॉक्टर को बूलाओ नहीं डेडी मैं ठीक हूँ थोड़ दिर में बिलकुल ठीक हो जाओंगी अच्छा मैं चलता हूँ अगर डॉक्टर की जरूरत पड़े तो मुझे आफिस में फोन कर लेना राजु साब आपका फोन है राजु मैं शिखा बोल रही हूँ सुनो दोस्तो यारो और मित्रो आप लोग ये तो जानते ही हैं कि हमारे सेड़ जी कित्रे महान है कित्रा बड़ा दिल रखते हैं एक जंगली गैंडे की तरह और आप लोगों को ये चाय पार्टी इन्हों ने इसलिए दी है कि चाय के साथ वो चा भी दे सकें और आप लोगों को ये बता दें कि उनका और आपका रिष्टा मालक और मजदूर का नहीं बलके बैल बैल का यानि दो बैलों की जोड़ी आप लोगों के लीडर राजूदी ग्रेट बंदर सैना के लीडर हनुमान से भी जहरा ताकतार हैं और सेड़ जी कल उनके साथ बैठ कर समझोता कर लेंगे और फिर फिर आप लोगों की दोस्ती ऐसी हो जाएगी जैसे तोता मैना की तालिया और फिर हर काम बड़े मजे से होगा गीत होंगे कोईल कूके की और गदा आ गया हूँ और इस खुशी के मौके पर मैं मजदूरों के नेता राजू को अपने हातों से सेड़ जी की चाह के साथ चाय पेश करता हूँ लीजी और मैं मजदूरों की चाह के साथ सेड़ जी को चाह पेश करता हूँ ठहिए सेड़ जी प्यारे भाईयों इन दोनों प्यालों में से सबसे पहले एक एक घूट मैं प्यूँगा नहीं नहीं राजु भाया यह नहीं हो सकता सेड़ जी के प्याले की चाहे अगर सेड़ जी नहीं पिएंगे तो मैं पी लूँगा अगर मैं आपको नहीं पिने दूँगा इसमें जहर है तुमने इस कप में सेड़ जी के लिए जहर मिलाया और सिर्ट जी ने इस कप में मेरे लिए सहर मिलाया सिर्ट जी अगर इस समस्या का हल मौत है राजो भाई आप बिच में सहर जाएए रुट जाओ मैं कहता हूँ रुट जाओ तुम लोग ऐसा कुछ ने करोगे ये मुझे मारना चाहते हैं और तुम इने मारना चाहते हो दूर में फर्क क्या है रख दो कुर्सियां सिर्ट जी मजदूर तो सदियों से मरता आया है आज भी मरेगा नहीं लाजू नहीं नहीं सिर्ट जी इस कब की चाय में तब तक नहीं गिराऊंगा जब तक आप यह नहीं मानेंगे के इसका जहर मेरे लिए था नहीं राजू इस चाय को अपने हाँ से फैक तो क्योंकि इसमें जो जहर है उससे कहीं ज्यादा खतला जहर मेरे मन में था जो तुमने साफ कर दिया जो अगर तुम चाहो तो मैं हर मजदूर के पाव पकड़कर माफी मांगने को तयार हूं सेख जी हम मजदूर ना आपको तोड़ने चाहते हैं न छुकाने चाहते हैं हम तो अपना हग जाजू आज से मजदूरों का हग क्या है और मेरा फर्स क्या है इन दोनों बातों का फैसला तुम ही करोगे तैंकिसेट जी तैंकियो वरी माच ऐसेए network अइक बात बटारा जो अगर व कि लड़कर शूड़अ उ अके अगर व लोड़का शूर न मचा था कुछ और मजबूर लोग चैन से जी सके हैं या कोई अंधा देखने लग जाए इस कारण कभी मुझे अपनी जान देनी पड़ेगा तो देहिद होता है जो जान किसी के लिए देनी की सोचता है क्या वो सिर्फ उसकी अपनी होती है जीने वाला किसी की जान बन कर भी जीता है और किसी को जान बना कर भी जीता है तुम कैसे जीते हूं मेरी हालत उस बच्चे की तरह है जिसमें पूनम के चांद को देख भी लिया है पसंद भी कर लिया है और अब पाने की इच्छा भी कर बैठा है जब तक उसे कोई ऐसा नहीं मिल जाए जो समझाए कि बच्चे चांद को सराह जा सकता है चाहा नहीं जा सकता पाया नहीं जा सकता तब तक ये बच्चा ऐसे ही बेकरा रहेगा भगवान करे, इस बच्चे को ऐसे समझाने वाला कोई न मिले। क्यों? ताकि ये बच्चा हमेशा ऐसे ही बेकरार रहे, बेचेन रहे। और अरंथ में ये विश्वास कर ले, कि उसे ये चांद मिल सकता है, वो उसे पा सकता है। सच। दोस्त बन के आए हो, दोस्त बन के ही रहना, दोस्त बन के आए हो, दोस्त बन के ही रहना, अब बहुत ही मुश्किल है, बेवफा तुम्हे कहना, दोस्त बन के आए हो। क्लोदी शेहाँ हो जोस्त बन मुश्किल, दोस्त बन के रहना, दोस्त बन के लिए हो जोस्त बन के आए हो, दोस्त बन के आए हो। तुम किरन तुम किरन सवेरे की तुम करार मन्जिल का जब से तुम को देखा है खिल उठा है चमन दिल का दोस्त बन के आए हूँ दोस्त बन के ही रहना अब बहुत ही मुश्किल है बेवफा तुम्हे कहना दोस्त बन के आए हूँ किरे दुम किरे तुम किरे रहूँ तुम हो मेरा, तुम हो मेरा आइना, मैं तुम्हारी शुरत हूँ तुम मेरा मुपातर हूँ, मैं तुम्हारी शुरत हूँ दोस्त बन के आए हूँ, दोस्त बन के ही रहना, अब बहुत ही मुश्किल है दे मुफा तुने के है ना, दोस्त बन के आए हूँ उम्र बरना उम्र बरना आना तुम दिल जणों की बातों में, साथ हमको जलना है हाथ लेके हातों में, दोस्त बन के आए हूँ दोस्त बन के ही रहना, अब बहुत ही मुश्किल है दे मुफा तुम्हे कहना, दोस्त बन के आए हूँ अब बहुत दिनों से सूच रही हूँ, तुमसे कहूँ क्या इतना तेज क्यों भाग रहे हो, कुछ कहने सुनने के लिए रुकना पड़ता है रुके रहना पड़ता है जो बात कहने के लिए तुम्हे बहुत दिन सोचना पड़ा, वह बहुत ही वजंदार बात होगी मैं जरा एक्साइस करनो एक तेबु मजाख मत करो, बात बात क्या बतंगर भी हो तो कह डालो, मेरा जिगर बहुत बढ़ा है मुझसे कहा नहीं जा रहा है मैं कहने में मदद करता हूँ के से प्यार हो गया है पहले किसी और से प्यार था अच्छा यह बताओ यह बात आने वाले कल की है आज की है या गुजरेो कल की है गुजरे हुए कल की त्री जीन फिल्म देगी थी नाजाज मावाब की अवलाद हो मेरी माँ वेश्य मेरे खर मेरी माँ और मेरे भाई से मिले चलोगी मा मा यह करन जीदी रोओ बेटी बहुत प्यारी हो बेटी मैंने तुम्हारे बारे में जैसा सोचा था बिल्कुल वैसी हो तेबु को तुम्हारे अलवा कोई बात ही नहीं सूचती सार वक्त तुम्हारी बात करता रहता है तुम हुस्टल में रहती हो ना और रहेगी का इसके माता पिता ब्राता बसंपूर में रहते हैं इसलिए हुस्टल में रहती है तुम्हारे पिताजी क्या करते हैं बसंपूर में और करेंगे ही क्या धंदा करते हैं जूतों का मेरा मतलब जूतों का नहीं कपड़ों की दुकान है इनकी भाईया आ गये किरन भाईया यह किरन अच्छा यह किरन कि क्यों है ना एक जैसे खागे ना जटका तुम लोग बैठो मैं चाई बना कर लाती हूँ भाईया आप काभी धके हुए लग रहे हैं मुआ दोने नहीं जाएंगे क्या है अब कपड़े की दुकान कहां से आ गई अरे तुमारे पिताजी की कपड़े की दुकान नहीं है तो खुलवा देंगे और अगर माने मुझे पसे नहीं किया तो ऐसा हो यह नहीं सकता तुम नहीं जानती मेरी माँ को वो हमारा सब कुछ सवारती है कभी कुछ बिगारती है समस्या तो होगी तुम्हारे जनम दादा की वो क्या कहेंगे मेरे जनम दादा को जो कहना होगा मैं सुन लोगी और जो समझाना होगा समझा दोगी मगर कब आज ही मेरी बेसबरी को इतनी अच्छी तरह समझने का शुक्रिया ड़ी आओ बेटी आओ ड़ी आज तक मैंने आप से जो मांगा आपने दिया जो चाहा आपने किया लेकिन आज मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप कुछ ऐसा करने वाले हैं जो मेरी चाहाद के खिलाफ हो पेटी ये तुम्हारे समझने की कमजोरी है या मेरे सोचने की शायद आपकी जिद मैं अगर जिद करूँगा तो तुम्हारी भलाई के लिए ही करूँगा अगर मैं जिद करूँ कि मैं राजु से ही शादी करूँगी तो क्या आप अपनी से छोड़ देंगे नहीं छोड़ूगा ऐसा भी नहीं कह सकता असानी से छोड़ दूगा इसका विबादा नहीं कर सकता फैसले का वक्त आ गया तो वक्त ही मदद करेगा फैसला करने में तराजू तुहारे सामने होगा, हर चीज तुहारे सामने तुलेगे तुहारी खुशी, तुहारा सुख, खानदान की इज़त, मेरी रेपूटेशन, और मेरा स्टेटिस ये तु सुनकर ही लग रहा है, आपका पलड़ भारी है नहीं बेटी, ये दोनों पलड़े जिस टंडी से बंदे हुए हैं, वो है बाप बेटी का रिष्टा, जो हर चीज से ज़्यादा भारी होता थांक यू जड़ी गॉड ब्लस यू, माई टियर चाइल्ट रुल जब सरकार तुम्हें जाने के लिए विडेश लिए जोर क्वे Lite मैं सिलिए जाओंगा कर तक देक्यादा करने के लिए बहुट साल रूपया है मैं दूपया है? मा ! मा!!! सम्झाओं ना, इसे जब दो मनमानी करता रहता है बड़ा है बात तो माननी पड़ेगी तुम तो दोनों से बड़ी हो तुम कुछ बोलो न जो दोनों मानले बूलू हाँ बूलो न तुम अपने भाई की बात मान लो मान लो मैं जानता हूं तुम दूनों मां बेटे मिले हुए हो ये नहीं चाहता कि तुम्हारे प्यार में इसके साथ कोई और भी हिस्सेदार हो देड़ साल तक कोई मां पुकाने वाला नहीं होगा ना हाँ जरा आने सिर्फ भावी को भाई साथ अरे सिर्फ भावी की बात क्यों कर रहा है किरन भी तो आएगी क्या बात है दीबू किरन का नाम सुनकर तुम चिंता में क्यों पढ़ गए अरे यह सब नाटक है मा इसको चिंता डेड़ साल तक तुम से हमसे दूर रहने की नहीं है किरन से दूर रहने की है मा किरन एक बेश्या की बेटी है क्या किरन एक वेश्या की बेटी है जिस्कंत को धूने में उमर बीद गई वह अब बुढ़ाबे में फिर दर्वासे तक आ गई है kı know अधरने में सद्या लग गई, बिगड़ने में सिर्फ एक पल. एक बात बताओ, देबू, किरन के मामले में मेरी बात मानोगे या अपनी मन मानी करोगे? तुम्हारा कहा अगर मन नहीं माना, तुम मन को मार कर मानूगा. देबू के मन का साथ दोगे या मेरा? मा, मा, होगा वही जो तुम कहोगी, अगर कहना वही जो तुम चाहती हो. मैं चाहती हूँ, जहां मैं आकर मा बनी हूँ, वहां एक ऐसी मा के उलाद ना आये, जिसका पेशा वही है, जो मा बनने से पहले मेरा था. मा, क्या ये स्वार्त नहीं है? मा, तुम वो नदी नहीं हो, जो गंगा में मिलकर पवित्र हो जाती है. तुम गंगा हो मा, तुम में मिलकर पाकिस सब नदियां पवित्र हो जाती है. किरन के सामने देवु की नजर चुक जाये ऐसा तुम नहीं चाह सकती, मा कभी नहीं चाह सकती राजु, तुम ठीक कह रहे हो तुम यही ठरू हा अदेवु, मा कहा है भया मा कि चलो मा मा, मा, मा चला क्यों रहा है मा मैं अपने साथ किसी को लाया हूँ बोलत कौन है अरे तुम जिसे भी लाया हो जिसे भी लाया है मैं उसको होने वाला देवर हूँ शीखा जीदी रो बेटी जानती तो नहीं मैं मगर अंदाजा है कि तुम किसी बहुत बड़े खांदान से हो हुँ गरीब है छोटा सा घार है बठाने के लिए शायद काईदी की कोई कुरसी भी नहीं मिलेगी मगर निगा है पिछियों की सबकी ठेहरो पहले मुझे से मिलो मैं देबू हूँ भाई तुम मेरी होने वाली अच्छी भावी और मैं तुमारा होने वाला बहुत अच्छा देवर मैंने कहा था ना बिलकुल मेरी कारवन कॉपी है पांच मिन मुझे बड़ा है ना इसलिए अपने आपको ओरिजिनल कहता और मुझे कॉपी घर छोटा है मगर भगवान और इंसान दुन्हों ही बसते हैं यहाँ मेरा आशिरवाद है तुम्हें हमेशा सुखी रहो मा को तो बच्छर में ही खो दिया लेकिन आज मिल गई और मुझे कुछ नहीं चाहिए आज से मेरा भी आपकी ममता पर उतना ही हक है जितना ला जोड़ते बुगा हक वहाँ जिताना पड़ता है जिसके यह बटवारे में कोई जगड़ा हो यहाँ जो कुछ भी है सब तुम्हारा है तुम्हारी सूरोच से लग रहा है बेटी तुम सच कह रही हो मैं तो भूकी थी, प्यासी थी मा मिल गई मुझे जिसके लिए मैं बच्पल से दरसती रही सच कहा है किसी ने बाप उलाद के लिए कुछ भी करे लेकिन मा मा ही होती है ऐसी बात नहीं जड़ी, यह सच है आपने मुझे कभी मा की कभी महसूस नहीं होने दी लेकिन कभी-कभी ऐसा भी तो होता है पानी मिलने पर इनसान को लगता है कि वो सद्यों से प्यासा था मैं क्या मांगू मेरे कनाई तो जाने मेरे किस में भराई मैं क्या मांगू मेरे कनाई तो जाने मेरे किस में भराई जो भी दे दे सर आखों पर तु है अंतर या में सहारा तिरा रे ओ साई सहारा तिरा रे ओ साई ने क्या मांगों मेरे कनाई तो जाने मेरे किसमें भनाई कर दो जाने मेरे कर दो जाने मेरे कर दो जाने अंतर रे सारी दुनिया को जो खिराए उसको क्या मैं वोग लगाओ सांसों से जिसकी खिलते हैं मधूबन उस पर क्या दो फूल चड़ाओ तुझ पे चड़ाने मन लोई हो कर ले तू स्विकार साहारा तेरा रे मैं क्या मांगू मेरे कनाई तू जाने मेरे किस में बनाई झाल मेरे के लोगाओ जार रे उसकी बनाई कर दो प्रवे लोगाओ कर दो चाल मेरे को खिलते हैं तू पारस है जिसको छोले वो कंकर कंचन हो जाए तेरी शरण जो आये बगवन वो पापी पावन हो जाए जीवन के हर मोड़ पिनाता तेरा ही आधार सहारा तेरा नमस्ते पहचान लिया हो तो बात वैसे शुरू करूँ जैसे दोजान पहचानवाले लोग बात करते हैं या कुछ याद दिलाने के लिए कहूं याद मुझे सब कुछ है सिर्ट जी कहिए क्या कहना चाहते हैं मैं उसे कलौथी लड़की का बाप हूँ जो राजू से प्यार करती है आप आप बैठेंगे नहीं नहीं मैं राजू और देप के मान नहीं हूँ मैं उन्हें सिर्फ पाला है उन्हें जैम देने का साफ़ा कि मेरा नहीं है तुम्हारी असलियत जानते हैं वो जानते हैं सिर्ट जी मैंने अपने बच्चों से अपना कुछ नहीं छिपाया राजू क्या कहका पुकारता है तुम्हें? मा, कहता ही नहीं, समझता भी है आप चिंता ना करे, आप चाहेंगे तो उसे एक रिष्टे के लिए जिसकी खातर आप यहां आए हैं मैं अपने तमाम रिष्टों को तोड़ दूँगी अगर मेरा कल बच्चों के आने वाले कल को बिगाड़ने लगेगा तो मैं अपने आज को बिगाड़ लूँगी अगर अपने बच्चों के कल को नहीं बिगड़ने दूँगी मैं तुम्हारे घर गया था मेरी माँ से मिले आप वहाँ जो औरत मुझे मिली वो जमना बाई वेशिया है वहाँ जो औरत आप से मिली वो मेरी माँ है सिर जी डिक्षिनरी में मा का मतलब होता है एक ऐसी औरत जो बच्चे को नौ महीने कोक में रखकर जन्म देती जला दीजिए ऐसी डिक्षिनरी को जिसमें सिर्फ यही मतलब है मा का मा का मतलब जो मुझे किसी डिक्षिनरी ने नहीं बलकि जिन्दगी नहीं सिखाया है वो है एक ऐसी औरत जिसकी आँखों से बच्चा देखना सीखता है जिसकी जबान से बच्चा बोलना सीखता है और जिसके पैरों से बच्चा चलना सीखता है और आज आप जिस औरत से मिलकर आ रहे हैं वो वही औरत है जिससे मैंने ये सब कुछ सीखा है राजू, तुम अपने आपको जरा मेरी जगा पर रखर सोचो एक ऐसा बाप जो अपनी बेटी की खुशियों के लिए मजबूर है एक ऐसा इंसान जो अपने खानदान की इज़त और नाम के लिए मजबूर है ये सब मजबूरियां सिर्फ इसलिए है सेट जी कि आप हर चीज जूटी इज़त के तराज उमें तोलते हैं मेरी तो कोई शर्ट नहीं मैंने आपकी बेटी से प्यार मांगा और आप से आपकी बेटी क्या कहूंगा मैं अपनी बेटी से कि जाओ बेटी, मैं तुमें एक ऐसे इंसान के हवाले करता हूँ जो एक वेशिया को अपनी मा कहता है ऐसा कुछ आपको मुझसे नहीं कहना पड़ेगा डेडी ये सब कुछ मुझे राज्चु ने उसी दिन बता दिया था जिस दिन पहली बार मैंने इनका हाथ पकड़ा तुम कैसे इंसान हो राज्चु मेरी फैक्टरी के मजदूरों नो तुम्हारा हाथ पकड़ा तुमनों मुझे फनेंशली ब्लैकमेल किया आज मेरी बेटी ने तुम्हारा हाथ पकड़ लिया है तो तुम मुझे इमोशनली ब्लैकमेल कर रहे हो प्यार की सच्चाई और हक की मांग को ब्लैक मिल का नाम मत दीजी सिर्ट जी मेरा इतना अपमान मत कीजे कि मैं आपसे नफरत करने लग जाओं और कर भी कह सकते हो तुम बिना किसी त्याक के मेरा सब कुछ बाना चाहते हो कितने स्वार्थी हो तुम छोड़ दो उस घर को छोड़ दो उस मा को जिसकी कोक से न तुमने जन लिया है नहीं उसका दूद पिया है यहां चलियाओ यहां सब कुछ तुवारा है मुझे माफ कर दे न शीखा मैं अपनी मा के बारे में इंसान से तो क्या भगवान से भी कुछ नहीं सुना चाहता रुक जो राजु डैडी आप मुझे खोकर राजु को पाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं मैं इसी वक्त राजु के साथ जा रही हूँ तुम अपने पिता को छोड़कर एक ऐसी औरत की भवबनने जा रही हूँ रस कीजी डैडी, हिस्से आगे और कुछ मत कहिएगा मैं उनके बारे में और कुछ नहीं सुना चाहती चलो राजु नहीं, तुम मेरे साथ नहीं चलोगी तुम मेरे साथ उस दिन चलोगी, जिस दिन इजद से तुम्हारी डोली इस घर से उठेगी तुम मेरे से हुआ जहीं करत किजी मत किशेग और में ठीजद की तुम है झालुम मेरे कुम मुलिंस आचन आये नाम पे तेरे आप भले ही जीवन हो अपने जहां में आग्रा गाले तेरा जहां जो रोशन हो तेरे लिए दिल तोड़ ले हम घर क्या जग भी छोड़ दे हम बिन तेरे हम तेरे बिन तेरे हम तेरे ओ बिन तेरे हम तेरे बिन तेरे हम तेरे बात परेशान हो नहीं नहीं तुमा शीखा के पिता ने बहुत कीचर उच्छाला ना जिसे कीचर समझ कर उच्छाल रहे थे वो तो गंगा चल था मा तुम तुम बाहर जा रही मा हाँ अब जाना ही पड़ेगा तेब उसे मुलाकात नहीं हो पाई उसका ख्याल रखना वो कमजोर है वो तेरी तरह पक्का नहीं है तुमारा इरादा क्या है? तुम कहां जा रही हो? आज मेरा कुसरा हुआ कल तुम लोग के आने वाले कल में पादाएं डालने लगया है इसलिए मेरा यहां से चला जाना ही अच्छा है तुम्हारा जीवन सवारने के लिए बहुत दुख उठाए मैंने मेरे कारण बिगड़ने लगे यह दुख उठा नहीं पाऊंगी मैं यह तुम्हें क्या हो गया मा? हमारी जिन्दगी में सर उठाने की कोई बात है तो ओं तुम्हारा गुझराओ अकल है करहन लगे हुए चांद को तुम अपने लिए पुज़ने बणा सकते हो अगर दुनिया हमारी दुनिया तो तुम हो मा तुम्हारे सवा किसी और दुनिया को तो जानते ही नहीं। जब हमने ये उंगली पकड़ी थी, तो इसकी नसे एतने ठीडी नहीं थी, ये एतने कमजोर नहीं थी। उस वक्त अगर तुम इस उंगली को छुड़ा लेती, तो एक नहीं दुनिया बना सकती थी, अपना संसार बसा सकती थी। मगर तुमने ऐसा नहीं किया आज जब इस उंगली को हमारे हाथ की जरूत है तो तुम इसे छुडा लेना चाहती हो हमारी आखों के आशो जिंदगी फर पोछती रही अपनी आखे नम हुई तो जारी हो सब कुछ दे दिया आज से पोछने का हख नहीं बिना चाहती क्यों? क्यों मा? राजू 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 तुम्हारी शादी राजू से नहीं होने दूँगा इसलिए शायद तुम मुझे अपना दुश्मन समझ रही हो मगर ऐसा नहीं है बेटी मेरी दुश्मनी तुम से नहीं है तुम्हारी मर्जी से है, तुम्हारी इडादे से है जिस इंसान की मर्जी और इरादे भी उसके नहीं होंगे पुछिए खा कैसे कभी-कभी इंसान दूसरे की मर्जी को तक्दीर समझ कर भी तो मान लेता है बैटी कैसी बात कर रहे है डड़ी अपनी मर्जी को मेरी तक्दीर बना के मुझसे मनवाना चाहते है जो बात तुम्हारे भले से शुरू होती है और तुम्हारे भले पर खत्म होती है उसको मान लेने में ही तुम्हारा भरा है नहीं डैदी जो बात मेरे प्यार को मिटा देने से शुरू होती है और मुझे मिटा देने पर खतम होती है वो मैं कभी नहीं मानूगी सिखाओ अगर मेरे खांदान की शान नाम और वज़त को एक तरफ खड़ा करके तुम दूसरी तरफ खड़ी हो जाओगी तो इस बात का फैसला तुम्हारे बाप का दिल नहीं दुमाग करेगा अगर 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 अरे मा पेरी प्यारी मा बड़ी अचीब बात है जब भी मुझे तुमाई जरूरत पढ़ती है तुम आ जाती हो अरे जब बच्चे अपनी मा को याद करें और मा उसी वाद हाजिर ना हो तो ममता को कौन समझेगा मा हमें पिता जी से कुछ नहीं चाहिए उनका नाम मिल जाता तुम फिकर मत करो बटा मैं अभी उनके पास जाती हूँ कोशिश करूँए नाम भी मिल जाए और वही तुम हरदान करें सच सच बटा मैं तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँए बाकी तुम है या फिसमत यह तुम क्या कह रही हो तेलन मैं कुछ नहीं कह रही हूँ जी जो कुछ भी कह रही है वो तुम्हारी किरन कह रही है जब तुम उसे अपनी बेटे कहते हो तुम उसे अपनी बेटे मान क्यों नहीं लेते कहना मेरे और उसके बीज में है तेलन, मानने के लिए सारी दुनिया के सामने आना पड़ेगा मान और नाम की कैया कीमत होती है, तो में नहीं मालूम तेलन, क्योंकि तुम्य listened, कुछ थी में नहीं और मैंने भी कभी मांगा नहीं, क्योंकि मैं कई मान और नाम वालों को बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ पता नहीं किसके नसीब से इस अभागन को एक अच्छा लड़का मिल गया, एक अच्छा घर मिल गया थोड़ी से अच्छाय तुम भी दे दोगे, तो उसकी जिंदगी सबर जाएगी यही चाहती हो न, क्यों उसे अपनी बेटी मान का करन्यादान करूं उसका अब है तो तुम्हारी ही बेटी, चाहे मान करो, या बना करो मैंने सब कुछ सुनिया रे रे कल जिस छूटी शान के लिए, आप अपनी इकलोती बेटी को त्यागने पर तुले हुए थे आज उसी शान और मान को अपनी दूस्री बेटी के लिए छोड़ना पड़ रहा है कहां जाएक आपकी गर्दन का तनाव, आपके खांदन के नाम का क्या होगा कभी-कभी रोना अच्छा होता है डेटी, मन अलका हो जाता है बेटी, मुझे माफ कर दो बेटी, मैं एक कम्सोर इंसान था इसलिए मैं सक्त बाप बने की कोशिश करता रहा डेटी, डेटी, मुझे माफ कर दो बेटी बेटी, मैं एक वक बेटी, मैं एक कर दो बेटी यह भी कोई जिंदगी है लंडन जाओ पढ़ाई करो बड़े आदमी बनो आखिर क्या गुना किया है मैंने जो मिले सबसे अलग करके इतनी दूर परदेश भेज रहे हो वो शर्ट देना ज़रा नहीं चाहिए मुझे यह शर्ट मैं शर्ट के बिना रह लूँगा लेकिन नपान की दुकान को लूँगा लेकिन मैं अगर मुझसे कुछ ने हुआ ना तो मैं खुदखुशी कर लूँगा अंग्रेज में सुसाइट कर लूँगा चाप कुछ ज्यादे भगवग कर रहा है हा देबुजी खुदकुशी बाद में कीजिगा पहले आपसे कोई मिलने आया है उनसे विली आप मेरी हैरान परेशन हालत नहीं देगरी भावी मैं किसी से नहीं मिलना चाहता और ना ही कोई आदमी मुसे मिल सकता है आदमी नहीं लड़की है लड़की ओ किरन जी हां और वो है हमारी होने वाली बहु हसलो हसलो अपनी तो शादी करवाली और मेरी कर्दी सिर्फ रगाई एक टीका लागा दिया लोगों ने खाई मिठाई और बजाई ताली और चले गए अपने अपने घर और हमसे कहते हैं जाओ लंड़न सारी सारी रात तुम्हारा चेरा आखों के सामने घूंड़ा रहता है और नीन का कहीं पता नहीं होता किरन लेकिन वो साला मार्था अंटी का जो कुता है ना मार्था अंटी जिन क्या में रहता हूं वो इतना भोगता कि नीन तो ऐसे भी नी आती और वैसे भी नी आती लेक हलो मा जी मैं किरन बोल रही हूँ आप बोलो बेटी मा जी आज मेरा जनम दिन अरे वा मुबारक हो मैं चाथी हूँ आज का दिन आप लोगों के साथ बिताओं हाँ हाँ जरूर बेटी जब चीच चाहे चलिए आओ मैं जल्दी आती हूँ अच्छा राजू बेटा, जी, अभी अभी किरन का फोन आखा अज उसका जनम दिन है अच्छा, आज की शाम वो हमारे साथ बिताना चाहती है, बिताना नहीं मनाना को हो, जनम दिन बिताया नहीं मना आज जाता है, राजू, उसे तोफ़ा क्या देंगे, तुम चिंता मत कुरूं, मैं मैं और शीका सब समाल लेंगे आज किरन के जनम दिन है प्रेजन के देना चाहिए प्रेजन्ट प्रेजन्ट किरन के लिए सबसे अच्छा प्रेजन्ट हो तुम हाँ तुम ते भी बन जाओ मैं हाँ तुम समझते क्यों नहीं मा रहा सोचो तो ये जूट किरन को कितने खुशी देगा थोड़ी देर के लिए वो दुनिया जाहन को भूल जाएगी और मा अगर देबू यहां होता तो तुम्हें अच्छी तरह समझाता कि जो जहर इंसान की जान ले लेता है पगला पगला हलो किरन हलो हापी बड़ी तु यू मैं तो पिछले दो घंटे से तुम्हारे नसीप पे जल रही हूँ क्यों भई तुम्हें देबू का तार नहीं मिला मिला मुबारक बात का नहीं उसके यहां आने का क्या आने का तार मैं कितने तेर से इंतिजार कर रही थी किरन जनी दिन मुबारक हो तैंक यू तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा ना मा से पूछू मा देबू आ रहा है ना हाँ सुईट बहुत खुबसूरा सजाया है कैसे ने सजाती एक तो तुम्हारा जनी दिन ऊपर से देबू आ रहा है खास इस मौके के लिए है न मा मैं अपी आई बैठो ना राजु सुबह से वहां बैठा हुआ है एलपूर्ट पर बस अभी आता ही होगा मा अजकल की सफ़र की क्या बात है जम्बो सेवन फोर साइव में बैठो और सीधे बॉम्बे किरन कितनी अच्छी लग रही है तुम कितने दिनों के बाद पाबी कितनी बड़ी हो गई हो तुम एनी गुट नियूस नहीं बहुत बहुत बैठो मैं भी आती हूं हाँ बैठे है अच्छा करें कियो का मियाद आई की नहीं नहीं है ओ, हाँ तो हो, बैक हों मैं वाजुता है राजु, ओ राजु को तो तुम जानती हो, काम का केड़ा है, रास्ते में टेक्सी रोकी रोकी रूदर गया कहा बहुत जुरूवी काम याद आगा है, गेंडे के बाद आएगा हेँ, अचछा, वो तुम्हारी मार्था आँटी और उनका कुता कैसा है मार्था आटी कहो न, उनका कुता रात भर भॉगता रहता है, मार्था आटी सोई रहती है मैं उनके, स्कुज मी हलो कौन ओ हाँ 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 एक में भावी आपका फोन राजु का हाँ तु मैं कह रहा था बैक होम वें लंडन तु बहुत याद आती थी मुझे अरे तु में नेल बॉलिश लगा है शुरू कर लिए बैक होम इन लंडन आजका नेल पॉलिश लगाते ही नहीं इस नहीं तु किसे आएगा पंद्रा मिंट मैं कैसे आएगा पंद्रा मिंट मैं इसमें त्रजी नहीं में 12 का गया जाए था पंद्रा मिंट में पंदरा मिनिट में चले आओ, काम देन नहींगे क्या? हलो राजु भाहिया हलो किरन, चनम दिन मुबारक हो थैंक यू मैं सुरी, देबु अभी तक नहीं आया है आ गए है, उपर मुहा धो रहे है, पंदरा मिनिट के लिए मैं बुला देती हूँ, देबु रहने दो, रहने दो, उसे ऑराम से मुहा धो लेने दो थोड़ा सा काम बाकी है, मैं कुछ दिर में आया कुछ दिर में आया अब हम राजु के इंतिसाद नहीं करेंगे चलो, चलो, चलो My brother, Raju, Raju अरे, कहां चला है यह? कमाल है राजु भी गोली की तरह आता है हुआज की तरह चला जाता है चलो कोई बात नहीं अब उसके बिना के काट लेंगे हापी बर्द दे टु यू, हापी बर्द दे टु किरन, हापी बर्द दे टु यू, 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 हापी बर्द दे ट बड़े, like back home. चलो? झालो? झाल झाल इस तरह नहीं चलेगा बात यह हुई थी कि तुम देभु बनकर सिर्फ हसोगे हसाओगे और और कुछ नहीं करोगे जूट को जब सच साबित करना पड़ता है तो हिज के चाट से काम नहीं चलता अब तुम्हें ले लो तुम्हें गुस्ता नहीं आया लेकिन तुम यह साबित करना चाहती हो के तुम्हें बाग कुसाया है रोने में हिचके चाट आ गई पकड़ी गई इस खायल के लिए हर हसीना बुथ है एक को छोड़कर जो इस खायल की जान है बात भी मीठी, बोलने में मिठास मैं क्या करूँ अपने होटों को मेरे होटों के पास ले आओ बोलना बंद हो जाएगा सुने का शौक जो है संकीत जब दिल में बजने लगे तो आखे बंद करके सुना चाहिए अरे वाँ सच छोड़ो ना, दर्वाजा खुला है मा आजाएगी आने दो मा को मा को भी तो खुश कबरी सुना नहीं तुम सुना तू जाके धत, मा के सामने तुम मेरी जबानी नहीं खुलती है क्यों? ऐसा करो, तुम्हे बता दू ना मैं? हम मैं क्या कहूँ हमा से? मैं पप बनने वाला हूँ या फिर मा तुम दाधी बनने वाली हूँ क्यों? यह नहीं कह सकते हम दो से तीन होने वाले है च्यार भी तो हो सकते हैं बेशरम इसमें बेशरम में क्या बात है चुड़वा भी तो हो सकते हैं जैसे के हम और.. महा जी महा यह महा यह महा यह शीखा है न महा हाँ क्या वा शीखा को महा यह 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 कह रहे थी कि माँ बनने वाली है ना माँ बनने वाली है तुम्हें कैसे मालूम है मुझे सब कुछ मालूम पड़ जाता है मैं कोई बुद्धु नहीं हूँ ये ले सौ रुपिये फैक्टर में मिठाय बाड़ देना मैं पाप बनने वाला हूँ नहीं क्या बत है क्या हुआ शिखा राजो राजो मैंने बहुत ही डरवना सपना देखा मुझे बहुत डर लग रहा है अरे ये सब तुम्हारी दिल की बीमारी के वज़ा से है आज सुबे तो देबु आई रहे न मैं तुम्हें तुम्हारे इस दिल के साथ डॉक्टर देबु के हवाले कर दूगा और कहूँगा अब सम्हालो इसे अब गोगरामत सुजाओ चलो हे प्रबु आज मेरा बेटा दिबु डॉक्टर बन कर आ रहा है तुम्हारे चांद और सूरज को कहां तक ले आई हूँ देखो अब मेरी क्या जुरुरत है जब तक नहीं बुला लोगे पुझा पार्ट में समय बिता लूँगी तक नहीं अब तक नहीं पुला रहा है अब मेरी केम श्पितल से बोल रहा हूँ राजुश्वर्मा के टेक्सी का सीरेज एक्सिरेंट हो गया इतना जल्दी हो से केम आपचे लेए जाए यह बड़ी अजीब दुर्गटना हो गई है टेक्सी ड्रावर को तो कुछ नहीं हुआ और दो को मामूली सी चोटें आई हैं और एक कीमृत्य हो गई है एक नहीं रहा और एक अभी तक ब्योश है इसलिए पैचानना मुश्किल हो गया है देवू या राजू जमना जी यह आप ही बता सकेंगी राजू राजू बढ़ा राजू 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 शीखागा क्या होगा? वो मर चाहेगी मर चाहेगी राजू जमना जी यह देवू है या राजू प्लीज बोलिया ना यह देवू है या राजू यह देवू है किरन कैसी हो बेटी अच्छी हूं माजी बाकी सब कैसे हैं बाकी दो नहीं एक ही है बेटी क्या हाँ हाँ डाक्टरों ने बहुत कोशिश की मगर उसने ऑपरेशन टेबल पर ही दम तोड़ दिया कौन है और कौन नहीं बाकी उस तो मैंने छूट बोला है मंगर तुम से नहीं बोलूगी देबू है क्या छोट बोला आपने किरन तुम तो जानती हो शिखा की हालत उसके खादर मैंने सबसे कहा है राचु है इतना बता दिजे क्या मुझे भी यही कहना होगा जो आपने कहा हाँ बेकी तुम्हे कसम खानी होगी कि तुम इस बात को राज रखोगी आपने शिखा को बचानी के लिए तो आपने देबू को माल दिया अगर मैं आत्महत्या कर लूँ तो मिझे बचाने के लिए किसे मारेंगी आप नहीं, किरन ऐसा मत कहू पेटी अगर तुमने साथ ना दिया तो फिर मेरे लिए भी आत्महत्या के सिवा और कोई चारा नहीं होगा ठीक है, मैं कसम खाती हूँ आप जो जाएंगी, मैं वही करूँगी ठीक हलो, हलो! कि बेटी, अबर मिदी तुम्हारी तुम्हन तुवे exam नहीं और तुम डाडी, सब गसे हैं, डाडी? सब ठीक है बेटी तुम अपने कवरें हो ! राजु कğैसा है डाली? राजु ठीक है और देभू किरन? किरन भी ठीक है और देभू पोलीने डेड़ी, देबू कैसा है? देबू अब नहीं रहा बिटी तुम, तुम, तुम समझ भी रही हो माँ, कि तुम क्या कह रही हो? हाँ, शेखद्र दिल की मरीज है, वो माँ बनने वाली है राजू की मौत का सद्मा, उसे मार डालेगा इसलिए मैंने सबसे यही कहा है, कि लाजू है, देबू नहीं मा, मा अगर तुम, अगर तुम दिन को रात का होगी तो सूरज भी कहीं छुप जाएगा जो तुमने कह दिया है, होगा तो वही मा मगर जूट, चाहे वो किसी को जिन्दगी देने वाला जूट क्यों नहीं हो, होता तो जूटी है न मा इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता भी तो नहीं है बिटे राजु शिखा से अकसर कहा करता था मेरी भाई को डॉक्टर बन कर आने दो तुम्हें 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 इस बिमार दिल के साथ देबू के हवाले कर दूगा और यह सब हुआ भी तो मा जी अव शिखा मैं करिन से मिलकर आती हूँ तुम्हें जिसके हवाले करना था उसे नसीब ने मौत के हवाले कर दिया अरे यहां क्यों लेटे हो लो दूद पी लो अब हाथ का दर्द कैसा है बुखार तु नहीं रहा ना बिचारी किरन पर बड़ा तरस आता है बहुत खोई-खोई सी रहने लगी है आज कर पता नहीं उसका क्या होगा मुझे तो लगता है उसे कुछ दिनों के लिए किसी हिल स्टेशन चले जाना चाहिए ताके उसका दिल लगा रहे है अगर तेभू की जगा मुझे कुछ उप जाता तो मेरी जान जिस जान में है वो भी मेरी ही जान है वैसे तो मालिक दोनों के तुमें हो इन दोनों में से किसी को कुछ होगा यह सोचने से पहले इस तीसरी जान के बारे में भी सोचिया करो क्या हुआ मेरे मेरे सर में बहुत दर्द दर्द हो रहा है कितनी देर से तु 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 त कराती हूँ ने ने मैं ले कराती हूँ मां ये क्या कर दिया तुमने क्यों क्या हुआ मेरी बड़ी भाभी है शीखा और और भाभी मां के बराबर होती है मैं समझती हूँ बेटा मगर शीखा को जिन्दा रखने के लिए आखिर कब तक मां एक नएक दिन तो उसे पता चली जाएगा जब तक पता नहीं चलता तब तक वो चलती रहेगी जो कुछ तुम कर रहे हो उसे सिर्फ शिखाई नहीं राजु का बच्चा भी बचेगा आज के लिए खोई खोई से क्यों रहते हो मैं पूछ रही हूँ आज के लिए इतने खोई-खोई से क्यों रहते हो वो देखो न अभी तक इस साथ से सिर्फ पकड़ा नहीं जाता तो इस साथ से पकड़ लो ये क्या हो गया है तुम्हें कभी सरदर्द कभी खासी किसी अच्छी डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते हैं कुछ भी तो नहीं है मामूली सी खासी है अच्छे तुम चाय प्यों मैं नहा कर आती हूँ मैं इस घर में तुम्हारी जगन ज़रूर लेना चाहता था लेकिन इस तरह नहीं ही जब किसी अपने को मौत छीन लेती है ना तो बिटा उसको भूली जाने में हमारी भलाई है देखो तुमको तुम्हारे नसीब ने धोका दे दिया है इसमें इंसान कर ही क्या सकता है नहीं मुझे नसीब नहीं इंसान ने धोका दिया है मा इंसान ने धोका दिया है बेटा किरन किरन बेटा किरन जो मरा नहीं उसे मार दिया गया है और जो मर गया उसे जिन्दा रखने की कोशिश की जाए है क्या मतलब क्या है ते यहां मैंने कुस्म कही दिया कि यह किसी से नहीं बताऊंगी लेकिन जब मेरी दुन्या में आग लग रही हो तो मैंसे चुपने ही रहा जाता नहीं रहा जाता किरल, तुमको मेरी किसम है तुमको अपनी मा की कसम है, सख स़जबता तुम?! जिंदगी का सफ़र सीधा तो नहीं है, जम्ना उसमें कई मोड आते हैं उनमें से ये भी एक मोड है सामना हो सकता है, संबद नहीं. जबुना, मैं तेलन बाई नहीं, किरन की मा बोल रही हूँ, डेवु के बारे में. डेवु नहीं है, अब सिर्फ राजु है. बार-बार बोलने से ये जूट सच नहीं बन सकता, जबुना. क्या मतलब? मतलब ये एक शकल होने पर भी, दो इनसान, दो ही होते हैं. और नाम बदलने से एक कमजोर बीमार लड़की को अंधेरे में रखा जा सकता है, सारी दुनिया को नहीं. तुम, तुम क्या चाहती हो? देवु को किरन से अलग करने का सही कारण क्या है? हालात, डर, अगर शिखा को पता चले, खी राजु मर गया है, तो वह इस सत्मा बरदाश नहीं कर सकेगी. मर जाएगी. इस एक जूट के लिए और कितने जूट बोलोगी तुम, जितने बोलनी पड़े. किरन की आहें, देवु की घुटन, मेरी बदवाएं, शिका जियेगी कैसे? जमुना, यह सच नहीं है, जो तुम मुझे, दुनियावालों को और अपने आप को समझाने की कोशिश कर रही हो. सच दरसल यह है, कि तुम कोठी पर से आईवी एक तवाइफ हो, जिसको आज इज़त की छट की नीचे जगे मिली है. इसलिए तुम नहीं चाहते हो, कि एक दूसरी तवाइफ की वेजी तुम्हारी बहु बने है. इसलिए तुम किरन से कुर्बानी की भीक मांग रही हो. देभू को ममता का वास्ता दिया है, और शिखा को जिंदगी की भाहने फरेव दे रही हो. निकल जाओ यहास से. सच किस कदर तीखा होता है, मेरे मुझ से सूनते ही भड़क उठी. मेरा इल्जाम यह है, कि तुमने मेरी बेटी की जिंदगी को बर्बाद किया है. मेरी बेटी किरन का इल्जाम यह होगा, कि जिस हाथ को वो पकड़कर जिंदगी भर चलना चाहती थी, तुमने उस हाथ को छीन लिया. और देवु का इल्जाम ये होगा कि तुमने उसकी खुशियों में आग लगा दे और शिका का क्या इल्जाम होगा जमना जरा सोचो अगर इस जूट के मनने तक वो जी सकी तो क्या होगा क्या होगा पच्टाने का वक्त नहीं मिलेगा तुम्हें जिस पवित्रता को तुमने चल और कपड से बेहसाब गंदा कर दिया उसका हिसाब मांगेगी वो तुमसे दो दिलों को निचोड कर जो चंद कत्रे उसकी जिन्दगी के लिए दिये हैं तुमने वही उसकी मौत का कारण बन जाएंगे उसके बाद उसके बाद तुम न जी सकोगी न मर सकोगी न कुछ बूश सकोगी न कुछ बता सकोगी जूट सुन नहीं सकोगी सच कहने ही सकोगी जमुना किसी को जनम दिये बगएर मां बन कर जिन्दगी बाट नहीं सकती हो किरन को मैंने जनम दिया है, मैं उसकी मा हूँ, आज लाग कसम खाने के बावजूद, वो मुझसे सच नहीं छुपा सके, और अब मैं, क्या करूगी तुम, मेरी बेटी की खुशी में आग लगी हो, चुपत रहूनी में मैं, और उस आग को बुझानी के लिए, जिसके हाथ से मैं बानी चुझानी के लिए लगी हाथ, जिसके हाथ, जिसके हाथ जिसका हमें अधिकार नहीं था, उस तुका भी बली चान दिया अच्छे बुरे को हम क्या जाने, जो भी किया तेरे लिए किया लाक रहे हम शर्मिंदा, रहे मगर ममता दिंदा बिन तेरे, हम तेरे, बिन तेरे, हम तेरे ओ, बिन तेरे, हम तेरे, बिन तेरे, हम तेरे मिस्टर राजियू, आपकरशिन के बिना कोई चाहरा नहीं, चाहर के दोनों बड़े डॉक्टर बहार गये हुए आज अगर आपका भाई डॉक्टर देवी होता है, तो जरूर कुछ कर सकता है शिक अदिल की मरीज है, राजू की मौत कर सकना उसे मार डालेगा डॉक्टर देवी होता तो जरूर कुछ कर सकता है डॉक्टर देवी होता तो जरूर कुछ कर सकता है देवी मुझे सब मालूम है माची में मुझे पहले ही बता दिया था अब क्यों करोगे क्यों कुछ तुम कर रहे हो उसे सिर्फ शिखा ही नहीं राजु का बच्चा भी बचेगा ऐसी मुसीबक्त के वक्त अपनी भावी को भूल जाओगे मुझे आप से शिकायत है माची आपने अपनी बहु को इतना कमजोर क्यों समझा अगर आप बेना जिनम दिये ऐसे इंसान के बच्चों को लेकर चीज सकती है जिसने आपके साथ फेरे नहीं लिये तो क्या मैं उस इंसान के बच्चे को लेकर नहीं जी सकती जो मेरे पती था मेरे बच्चे का बाप था शक्ती तो मम्ता में होती है न माँ आपने मेरी मम्ता को अपनी मम्ता से कमजोर क्यों समझा चलो माँ चलो मा ऑपरेशन का टाइम हो गया है नहीं अब इसकी कोई जरुवत नहीं सजी नहीं बारात पुच्या आइन मिलन की रात पुच्या प्याह किया तेरी आदों से गठ भन भन तेरे वाडों से बिन तेरे हम तेरे बिन तेरे हम तेरे ओ बिन तेरे हम तेरे बिन तेरे हम तेरे बिन हो आव धन तेरे अवर कि नहीं टूम